नमस्कार दोस्तों, the plant guru channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस कड़ी में आप जो मेरे सामने देख रहे हैं ये पेडिनेंथस का प्लांट है, जिसको कि डेविल बैकबोन के नाम से भी जाना जाता है। और ये जनरली आपने बहुत बार ये पौधा देखा होगा। और आप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं ये हैंगिंग वैरायटी है, आप ये देख लीजिए। इसकी एक लंबी वाली वैरायटी भी रहती है जिसको आपने बहुत पुराने समय से नाइन्टी के जो दशक से आप देखते होंगे, जो कि क्यारियों में लोग लगाते थे और उसमें ग्रीन वैरायटी आती थी। उसके बाद में जो दो हज़ार पाँच छः के बाद में जो है इसमें एक वेरीगेटेड वैरायटी आई थी जो कि वाइट लीफ के साथ में थी। पर दोस्तों ये जो है लेटेस्ट वैरायटी है और ये जो है पिंक शेड में जो है करली वाली वैरायटी है, जो कि थोड़ी मुड़ी हुई पत्तियां हैं और मुड़ी हुई पत्ती के साथ साथ में थोड़ी सी छोटी और घनी पत्तियां हैं, जिसको कि हैंगिंग वैरायटी के रूप में अभी आप देख रहे हैं। तो दोस्तों इस वैरायटी को किस तरह से हम प्रोपोगेट करेंगे और इसके लिए सॉइल मीडिया क्या होना चाहिए और इसको हम पॉट क्या लेना चाहिए, उसके बारे में आज चर्चा करेंगे और इसके सारी जानकारी अपडेट के साथ देते हैं। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सॉइल मिक्स के लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। ये देखिए, जैसे कि मैं सॉइल मिक्स बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर हमारे नए होते हैं जो बार बार कमेंट करते हैं कि सॉइल मिक्स क्या होना चाहिए, इसलिए आप लगभग मेरे पचानवे परसेंट वीडियो में सॉइल मिक्स के साथ ही देखते हैं। इसके लिए बहुत ही साधारण सॉइल मिक्स चाहिए। इसमें हमने मिट्टी ले ली है, गार्डन सॉइल जो आपके क्षेत्र में जो भी मिलती हो, और उसके साथ में हमने वर्मी कंपोस्ट ले लिया है और वर्मी कंपोस्ट के साथ में हमने सैंड ले ली है। सैंड इसलिए लिए कि हमको वेल ड्रेन जो है इसका सॉइल मिक्स चाहिए, तो उसके साथ में इसका भोजन भी हो गया और वेल ड्रेन भी हो गया, तो हम सब चीज़ों को आप मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए मिक्स करते हैं। दोस्तों यदि अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, ताकि इस वीडियो की जो जानकारी है आप तक आराम से पहुंच सके और उसके बारे में आप पूरी जानकारी सीख सके। सॉइल मिक्स तैयार कर लिया है और इसके साथ में आप कटिंग के लिए मैं बताता हूं आपको। ये जो है मैंने पौधा लिया है और इसकी मैं कटिंग आपको दिखाता हूं। तो आप ये यहाँ पर आप जब देख रहे हैं कि ये पिंक शेड है और पिंक शेड के साथ में जो है वेरीगेटेड वाइट भी है, तो मैंने ये कैंची ली है और कैंची सबसे पहले जो है कटिंग इसकी हमको लेना है। कटिंग कैसे लेना है, जैसे मान लो कि चार से पाँच सेंटीमीटर की हम कटिंग लेंगे और मैं चूँकि मैं इसको हैंगिंग के पॉट में लगा रहा हूँ इसलिए चार से पाँच कटिंग एक साथ ले लगाऊंगा, ताकि क्या है कि वो हैंगिंग का जो गमला है हमारा अच्छा तरीके से तरीके से भर जाए। अब आप देख रहे हैं ये ये जो है ये दूध आ रहा है, ये वाला, ये जो दूध आ रहा है ये मेरे हाथ में भी लगा हुआ है। ये जिन पौधों में इस तरह से दूध आता है या वाइट लिक्विड निकलता है, आप दोनों साइड देख रहे हैं, इन पौधों को लगाना बहुत आसान होता है। इसको आप पानी में भी लगा सकते हैं, लेकिन पानी में थोड़ा सा गल जाता है, चांसेस कम रहते हैं, लेकिन इसको पानी से भी प्रपोगेट किया जा सकता है पानी में लगा के। तो मैं अभी चार पांच कटिंग ले लेता हूँ, उसके बाद में हम पॉट लेंगे और पॉट के बाद में पॉट मिक्स इसमें डाल के कटिंग लगाना बताएंगे। ये इस तरह से हमने कटिंग ले लेना है। दोस्तों क्या होता है, मैं बार बार आपको ये बात बोलता हूँ कि मदर प्लांट जो है बहुत महत्वपूर्ण होता है। यदि आपको लगता है कि मुझे पौधे बनाना है या बढ़ाना है तो दोस्तों मदर प्लांट जो है, आप यदि आपको कहीं भी यूनिक चीज़ मिले या आपको ऐसा लगता है कहीं आप टूर पे गए हैं और आपको लगा कि ये पौधा मेरे पास नहीं है या बहुत कम देखने के लिए मिलता है, तो दोस्तों सबसे पहले कोई गिफ्ट वगैरह ख़रीदने के बजाय पौधा खरीद लीजिए, उसको पैकिंग करके जो है अपने बैग में रख लीजिए। जब आप घर आएंगे तो उसके बहुत सारे पौधे आप बना लेंगे, तो उस टूर का आपको याद भी रहेगा और वो पौधे भी बन जाएंगे। तो इस तरह से आप अपने घर की बालकनी या बगीचे के लिए कलेक्शन इसी तरह से होता है, जिसको कि हम मदर प्लांट बोलते हैं। तो मदर प्लांट को इसीलिए मदर प्लांट कहा जाता है कि जो है उससे पौधे हम बना सके। तो ये मैंने कटिंग ले ली है और उसके बाद में मैं एक पॉट लेता हूँ। आप ये कटिंग देखिए इस तरह से, तो मैंने ये कटिंग ले ली है और उसके बाद में मैं एक पॉट भी ले लूँगा। अभी मैंने जो है ये हैंगिंग पॉट लिया है, आप इसको हैंगिंग भी रख सकते हैं, नहीं तो सादा भी रख सकते हैं। मैंने हैंगिंग लिया है और हैंगिंग पॉट इसलिए लिया कि वैरायटी हैंगिंग की है तो हैंगिंग वाला पॉट ले लिया। तो सबसे पहले जो है हमको इस तरह से लीफ रिमूव कर लेना है कटिंग से, ये इस तरह से भी कर सकते हैं आप। तो हमको सिंगल लीफ रखना है, ये देखिए इस तरह से हम तैयारी कर लेंगे। अब चूंकि इसमें नॉट जो है पास पास है, इसलिए यह दो दो नॉट हम लोग इसमें कटिंग लगा देंगे और इसी तरह से जो है मैं कटिंग की तैयारी कर लेता हूँ। देखिए आप छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी लगा सकते हैं, चूँकि जब मदर प्लांट होता है, जैसे क्या होता है जनरली कि जब हमारे पास बहुत सारे पौधे होते हैं तो उस कटिंग की हमको ज़्यादा परवाह नहीं होती है, क्योंकि हाँ हमारे पास की कटिंग रहती है। लेकिन जब दोस्तों मदर प्लांट हम कहीं से लेके आते हैं और वो थोड़ा महंगा होता है तो हमको उसकी कटिंग थोड़ी सावधानी से बनाना पड़ती है और उसके साथ में एक एक पार्ट का उपयोग करना पड़ता है। तो ये छोटी छोटी कटिंग भी हम लगा सकते हैं और कोई भी वेस्टेज चीज़ फेंके नहीं, क्योंकि क्या है कि मदर प्लांट जो है बड़ी मुश्किल से मिलते हैं पौधों के।
तो ये मैं सभी मदर प्लांट के लिए बात कर रहा हूँ, मतलब एक पौधे के लिए बात नहीं हो रही है। चूँकि आप हमसे जुड़े हुए हैं और आपको हम गाइड करते रहते हैं इन चीज़ों के लिए, तो इस तरह से आपके लिए ये जानना ज़रूरी रहता है कि मदर प्लांट में जब हमारे पास रेयर प्लांट होता है तो उसकी मदर प्लांट की कटिंग हमको कैसे संभाल के या संजोच के रखनी पड़ती है ताकि वो हमेशा काम आती रहे। तो ये मैंने जो है तैयारी कर ली है, पाँच छः कटिंग ले ली है। अब ये देखिए, अब इसके साथ में जो है मैं थोड़ा सा इसमें पॉट मिक्स डाल रहा हूँ यहाँ पे। ये देखिए, आप ये पॉट मिक्स भी देख रहे हैं कि पूरा पोरस बना है। इसमें क्या वाटर होल्ड नहीं होना चाहिए, क्योंकि पहले से इसमें जो है लिक्विड ज़्यादा है पौधे में, मतलब मॉइस्चर ज़्यादा है इसका, और इसमें दूध है बहुत सारा, तो इसलिए जो है हमको इस तरह से थोड़ा सा सैंडी मिक्स लेना चाहिए ताकि इसमें पानी नहीं रुके। तो मैंने ये इस तरह से इसको भर लिया है और भरने के बाद में जो है हम कटिंग को इस तरह से दो दो कम से कम दो उसकी बर्ड अंदर तक लगाएंगे ताकि एक नहीं तो दूसरे में से कहीं से फुटाव आ जाए। और ये पचानवे परसेंट जो है ये इसका जर्मिनेशन आता है और लगभग सौ परसेंट ही आता है, पर कभी गलती हो जाती लगाने में या पानी ज़्यादा होल्ड हो गया, इस कारण से भी इस तरह से इसमें दिक्कत आती। नहीं तो आप जो है आप छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी लगा सकते हैं। ये देखिए, बाद में यदि मान लो बहुत सारी कटिंग लगा दी है तो आप बाद में निकाल के जो है दूसरी जगह भी लगा सकते हैं इस तरह से। तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं कि इस तरह से जो है मैंने इसमें कटिंग लगा ली है और ये चारों तरफ जो है हमने कटिंग लगा ली है। उसके बाद में जो है मैं इसमें पानी डाल दूंगा। ये देखिए, इस तरह से फिर पानी डाल के हमको सेमी शेड एरिया में इसको रख लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि किस तरह से इसको हमने कटिंग से लगाया और उसके बाद में जो है हमने इसको प्रपोगेट करने का तरीका बताया। बहुत ही आसान है और आसान इसलिए कि ये दूध वाले पौधे होते हैं। अच्छा, मैं जो बात बता रहा हूँ वो मदर प्लांट से पौधे बनाने की हर वैरायटी के लिए बात हो जाती है। ऐसा नहीं है कि हम जो है अलग अलग चीज़ों के बारे में अलग अलग बात करेंगे। हम कोशिश ये करते हैं कि एक ही चीज़ में आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में बता दें ताकि आप प्रपोगेशन में कोई तकलीफ़ नहीं आए, मतलब पौधा बनाने में आप आसानी से पौधा बना सके। क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं हमारे जो सब्सक्राइबर या व्यूअर हैं जो देख रहे हैं, बहुत सारे लोग, मतलब मैंने ये कैलकुलेशन किया है कि पचासी परसेंट लोग नए होते हैं और पंद्रह परसेंट पुराने लोग होते हैं जो कि गार्डनिंग का काम कर रहे होते हैं। तो हमको नए लोगों को भी ध्यान में देखकर ये वीडियो बनाना पड़ता है ताकि उनको कोई क्यूरी नहीं रहे, कोई प्रश्न नहीं रहे। तो दोस्तों आपने देखा कि ये किस तरह से हमने इस पौधे को कटिंग ली और कैसे पॉट मिक्स बनाया, उसके बाद में हमने लगाया। मुझे उम्मीद है कि ये आपको जानकारी पसंद आई होगी। इसी तरह की यूनिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए the plant guru पे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही यूनिक वीडियो आप तक पहुंचाते रहें। तब तक के लिए नमस्ते।